हेलो इस्टुडेंट्स आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल स्टाय स्टडी सेंटर में एक बार फिर से स्वागत है आज के इस वीडियो में हम इंट्रोडक्शन आफ बायलोजी के विशह में जानेंगे आज से बायलोजी की सिरीज में प्रारम कर रहा हूँ आप सभी लोग वीडियो को बिना स्किप किये इन तक जरूर देखिएगा तो देखिए चलिए वीडियो हम अपना शुरू करते हैं अगर वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा और अगर हमारे चैनल पर आप नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर दीजिएगा जिससे हमारे आने वाली सभी नोटिफिकेशन्स सबसे पहले आप तक पहुँच सके देखिए जीव विज्ञान यानि पायोलोजी प्राकृतिक विज्ञान की तीन विशाल शाकाओं में से एक है यह विज्ञान जीव, जीवन और जीवन के प्रक्रियाओं के अध्ययन से सम्मंधित है इस विज्ञान में हम जीवों की सनरचना, कारियों, विकास, उद्भाव, पहचान, वितरण, उमुन के वरगी करण के बारे में पढ़ते हैं आधुनिक जीव विज्ञान एक बहुत विस्तरित विज्ञान है जिसकी कई शाकाएं है बायोलोजी शब्द का प्रियोग सबसे पहले लाइमार्क और ट्रेवी रैनस नाम के विज्ञानिकों ने सन 1801 में किया बायोलोजी शब्द का प्रियोग सबसे पहले लाइमार्क किसने किया था सबसे पहले लाइमार्क और ट्रेवी रैनस नाम के दो विज्ञानिक थे जीव कहलाती है इनका एक परिमित जीवन चकर होता है हम सभी जीव है जीवों में कुछ मौलिक प्रक्रियाएं होती हैं पहली प्रक्रिया देखिए पोशन है इसके अंतरगत सभी जीव विशेश पदार्थों के अधिगरहन से अपने लिए तांतरिक उर्जा प्राप्ट करत उर्जा ही सबसे आवश्यक वस्तू है दूसरा पहलू है श्वसन इसमें प्राणी महत्वपूर्ण गैसों का परिवहन करता है बिना सास लिए कोई भी व्यक्त जीवित नहीं रह सकता तीसरा पहलू है समवेदन शीलता जीवों में वह अनुक्रियाओं के प्रती समवेदन श प्रजिनन से जीव अपने ही तरह की संतान उत्पन कर सकता है तथा जैविक अस्तित्त की पुष्टता को प्रदान करता है तो देखिए बायोलोजी जो है दो शब्दों से मिल करके बना है और जो दोनों शब्द है वो सभी ग्रीक सब्द है लेटिन भासा के सब्द है पहल जो लोजी देखिए जीव विग्ञान को दो भागों में बाटा गया है पहला भाग है जो लोजी और दूसरा भाग है बाटनी जो लोजी जोआन मींस एनिमल दो सब्दों से बना है जो लोजी पहला सब्द है जोआन और दूसरा सब्द है लोगस तो जोआन मींस एनिमल य ग्यान का अध्यान किया जाता है। के फादर पूरे बायोलोजी के फादर तो अरिस्टोटल कहे जाते है यानि आरस्तू और इनका जो दोनों भाग है capitalist ौर बात नी इनमें पहला है जो लोजी तो फादर आफ। जो लोजी ऐस वेला त्योफ रास्टिस को फादर आफ बॉटनी कहा जाता है जैसा कि महने प्रारंभ में आपको बताया लाइमार्क और ट्रेवी नैरस नामक दो बैज्यानिकों ने बायलोजी शब्द का नाम सर्वपरथम दिया था आधुनिक जियोविज्ञान के आधार क्या क्या है ये आप देख लिजे तो पहला आधार है कोशिका सिध्धान सेल्थ योरी आपको अगले वीडियो में करमा नुसार सभी के बारे में जानकारी दी जाएगी दूसरा आधार है करम विकास जिसको हम कहते हैं इवोल्यूशन तृतिये आधार है जियोविज्ञान का आनुवान शिक्ता है रिडिटी जिसके पिता माने जाते हैं ग्रेगर जौन मेंडल जिनोंने मटर वगेरा पर अपना शोध किया था चोथा अस्थम्ब है आधार इस्थम्ब है समस्थापन होमियोस्टेसिस और पंचम आधार है उर्जा उर्जा जैसे उर्जा ही सबकुछ है बिना उर्जा के कोई भी कार्य संपादित नहीं किया जा सकता आगे देखिए कुछ जिवविज्ञान के टर्म है सन 1665 ही में राबर्ट हुक ने कार्क उतक से कोशिकाओं का वर्डन किया था राबर्ट हुक ने आगे जो सबसे पहले कोशिका खोजा था वो राबर्ट हुक थे और 1683 इस्वी में एंटोनी वान ली विन हाक सुक्षदर्सी की सहायता से इन्होंने जीवाडू वैक्टीरिया एक कोशिकी ये जीवरक्त कोशिकाओं और सुक्राणव के बारे में पता लगाया था सन 1758 इस्वी में कार्ल वान लीनियस अपने सिस्टेमा नेचुरी नामगरंथ में इन्होंने गरंथ की रचना की थी जिसका नाम था सिस्टेमा नेचुरी नामगरंथ में जन्तु जगत एवं पादप जगत का वर्गी करण किया जो आज भी वैद है इसके बारे में वीडि 80 इस्वी में मैंने उपर भी आपको बताया कि ग्रेगर जॉन मेंडल ने पादपों में संक्रण हाइब्रडाइजेशन के प्रियोगों के बारे में पहला प्रकाशन किया और इन्होंने ही आनुवंशकी की अस्थापना की जिसके लिए इन्हें फादराफ हैरिडिटी कहते हैं सन 1925 इस्वी में लोट का वोल्टरा समीकरण यानि वोल्टरा इक्वेशन्स के साथ गड़ितिये जियो विज्ञान का युग शुरू हुआ 1935 इस्वी में वेल्डन मेरिथिल्ड इस्टेंडली द्वारा विशानू की खोज की गई थी 1944 इस्वी में ओस्वाल्ड एवरी ने दिखाया कि प्रोटीन नहीं बलकि डियन ने आनुविक सूचना का वाहक होता है 1937 इस्वी में जान मेनार्ड इस्मित और जार्ज आर प्राइस ने विकास वादे इस्तिर राडिनिती जिसको इंग्लिश में हम कहते हैं इवोल्यूशनरी स्टेबल स्ट्रेटेजी की अउधार ना प्रस्तुत की जो की खेल सिधान्त और अर्थ नीती सहित अनेक शित्रों में उप्योगी है आपको आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट के माधिम से हमें जरूर बताईएगा तब तक अगले वीडियो के लिए नमस्कार